आसको चार्चामा मानव आहार खाना समचिपत प्रसुत्रबद रुपली बैखे गाने छुँ पहिला तो मानव जाती लाई दुई खाल का खाना आहार जरुरत पर्दश युटा हो तियो मानव जो शरीर को दायरा माच और को तियो मानव जो उसको अंतस को दायरा माच अंतस माच इद्वेलाई खाना भिन्न बंदच फेरी मानव को लक्षे तियो हो शरीर बाट बुद्धी रचेतन रुप माँ विकसीद भायर जाने उसको शरीर को दायरा माँ उसको चेतना छाब भने उसको लागी खाना कि इसको बारे माँ तर्चा गरी रहनों परदाईन उसको अन्य जैविक्ता जस्ताई रहन छा फरक इति मात्र छा एदी वो शारीरिक दायरा बाट बित्र अंतस बाउदिक चेतन रुप लाए उसलिए केंद्र मा राहे को छबने उसको लागी आहार भरक बंदे जान्च उसको आहार बदलंदे जान्च अब तहीं बदले को आहार को जानकारी यहां पहले स्वाद लाए लियूं यहां मिठो र नमिठो को सीधा संबंद समापत हुंच यहां स्वाद को छनोट समापत हुंच यहां अहार लाई होश्पूर्वक लेहींच अथ अहार कहां बाटा आयो इसको इस्पत्पत जानकारी रहन पछ अहार कुझ रूपले आयो इसको सुद्धता मेल इस्पश्थ जानकारी रहन पछ इस आहार शरीर को लागी खाई एको आहार ली एको यहां खानू पर छा भने होई ना को लागी खाई दिनू पर छा एस तो खाल को चेतना अपलावद होन्छ इहां खाना को लागी बांचने खोई ना बांचन को लागी खाने एत्ती रहन्छ बस एत्ती इस पची आहार लाई होस्पूर्वक लीन्च बाउदिक रुपलेरी लीन्च सचेत भायर लीन्च सुद्ध रुपले लीन्च तो आहार फिरी बाले काल को जस्ते बन ले जान्च जस्तो इस्तन पान दात ले दूध बनाए रखाने फिरी बने स्लाई दात ले दूध बनाए रखानू आत को काम दात ले गरनू दात को काम आत ले न गरनू अनि फिरी यहां मामसाहार रा साकाहार को संदर बचा यहां शरीर को दायरामा उच्छाई न भने मानभी तामा छा तो यहां सुथ साकाहार बन्च फिरी पन यहां अजही रहन्च तार्किकता यहां बनस्पतिमा पनी तो रहन्च चेतना यहां पनी हिंग्षा चल्च यहां हामरों बाहिरी चेतनाले हिंग्षा को अनुभाव न गरने जुन सुके आहार अहिंग्षक आहार हो जस्तो हामगे आहार को रुपमा जुन उपयोग मा ल्याओनुछ तियो बासने संबेदना बाहिर न देख्खियोश उसको बासने संबेदना बाहिर हामीले अनुभाव गरना न सकों बाहिर भित्रत उसको चेतना जैबित्तामा सबयेमाच काण काण मा चेतना जैबिक और जैबिक सबयेमा चेतना जैबिक आहार को लागी एत्ती जाननुपर्योग जुमानिस चेतन जैबिक आमीले आहर को लागी लीने सामाल ग्रिले बस्तुले खाध्यन नले आपो बासने संबेदना न देखावस् उसले बासने संबेदना बाहिर बाट लिनु न परस तत्यो सबय अहिंसक आहार हो एसो भन्दैमा बनस्पति जगत लाए एस माथी संबेदना नराखनी भनियेको होईना एस माथी पनी संबेदन शील बन्नुपर्च बनस्पति जगत को पूना पाख फल वा अन्न या साक्साबजी को फैलाव इसलाई ध्यान दियेर उपयोग अब स्यगर बस अब खाना को समाई खाना को समाई एउटा खाई रहने अरको समाई को ग्याप अती खाने आहार को मात्रा इसको पनी तेतिनी महत्तोपना ज़ आमीले खाई रहनुछ पने थोरे थोरे खाने एउटा रुह को पात एउडा खाना एखाल को खाना एउटा रुह को एउटा पात एटी एटी खाने फिर और को पनी खाने एवड़ा रूह को पात जत्ती हुँच्छ तिरत्ती खाई रहने को लागी यो मात्रा ध्यान देने लुपर हो जसले छाख खान्चन इसको लागी समाई च्छोगंडा 8 गंडा 12 गंडा यो हरेकमा फरक हों उसको सेतना को इस्तर मा फरक हों उसको चेतना को इस्तर शरीर को दाहरा बत अंतसको दाहरा सम्मत जान्दाखेरी कुन इस्तरमा छो एसमा फ़राप पर छो रएयो सुभावेक रूपले जीबन विकास्मा सुभावेक रूपले आहार को बदलाव उने जान्छा रए एही अनुशार उसले आफे तय गर्नी हो इहां अईले नहीं जास्को चेतना सारेरीख छो फिरी उसले चेतन आहार लिमजरुरत छाई ना उसको चेतना सारेरीख दायरा मछा बने वो सोतह मामसहारी रहं थे इसको भियूद गर उपड़े हिए उसको दाएरह उसको चेतन दाएरह और अंतस माँ गई सके बची फिरी माम्साहर बन दे उसलिए मामसाहर गर न सकते कि इसरी कि आहार लाई साथ तविक तामसिक रराजसिक इत्तिन लुबमा अयरुवेद साष्तरमा इस पउसट रूप में दीये गोचा इसप पाथा हमले शिच्छ झालीू norm मुहतव पम hors on Pois अन्ते मं के भना चाहां as पर किर्तिले आहार को लागी आगो दिये कही चाहिए आगो यहां उपलब्ध नहीं चाहिए इस परती खोशियार बस यह थी अर्जबला यह थी